अगर देखा जाए तो आज की समय में ज्यादाता लोग सुभे सुभे उठते ही ब्रश करते हैं जिससे सासें फ्रेश हो जाती हैं और मुह से आनी वाली दुरगंद भी दूर हो जाती है रात की समय जब हम सोते हैं तो हमारी सासों से किसी भी तरह की दुरगंद नहीं आती है लेकिन सुभे सासों में दुरगंद पैदा हो जाती है और कई बार तो देखा जाता है कि कुछ लोग मुह से सारा दिन दुरगंद उनके आती रहती है कभी कभी सांसों से आने वाली दुर्गंद के कारण हमें सामने वाले लोगों की सागे शर्मिन्दा होना पड़ता है आपको बता दें कि सांसों से दुर्गंद आने का कारण दातों के आसपास बद्बू पैदा करने वाले बैक्टीरिया होते हैं अब अगर आपकी सांसों से भी दुर्गंद आती है तो आज किस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे घरे लूनुस्खे बताने जा रहे हैं जिनके इस्तिमाल से आप सांसों की दुर्गंद से छुटकारा पा सकते हैं तो आईए जानते हैं सबसे पहले आपको उता दें कि सांसों की दुर्गंद को भगाने के लिए आप सौंफ का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लावा सौंफ पाचन के दिया को दुरस्त करने के साथ साथ मूँ को फ्रेश रखती है क्योंकि सौंफ में भरपूर मात्रा में एंटी बैक्टेरियल तक्व मौझूद होते हैं जो बैक्टेरिया से लड़ने में सहायक होते हैं अगर आप सांसों की दुर्गंद से परिशान हैं तो हर रोज रात में खाना खाने से आदा घंटे पहले एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका डाल कर पियें ऐसा करने से आपकी सांसों से आने वाली दुर्गंद दूर हो जाती है नमबर तीन, एक गिलास पानी में दो चम्मच नीबू का रस डाल कर दिन में दो बार कुल्ला करें, ऐसा करने से आपके मुह की ड्राइनेस दूर हो जाएगी और मुह में मौजूद बैक्टेरिया भी खत्म हो जाएगे क्यूरेन हेल डैस की रिपॉर्ट